तुम अडानी और अंबानी के हाथ में ठेकेदारी प्रथा पे फौज भी बना रहे हो। झूठे इल्ज़ाम, इस साजिश से बचना चाहिए सभी मुस्लिम कम्युनिटी के लोगों से। ये सवाल बिल्कुल बेजा है कि उनके खिलाफ क्यों कुछ नहीं हो रहा। देने के लिए 20 लाख करोड़ से ज़्यादा इनके मित्र खा चुके हैं बैंकों के। देश में पैसे की कमी नहीं है। अब ये ये जो चार साल वाले सिपाही होंगे, ये जोश और जज्बे में जाके लड़ तो लेंगे, लेकिन इनको एक्सपीरियंस की कमी होगी वहाँ पे। ये जो नौजवान हैं वो ध्यान से सुन लें कि आइडेंटिफाई करके रखें कि हिंसा कौन लोग कर रहे हैं, पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे। और मौलाना तौकीर रजा ने तो हज़ारों लोग इकट्ठे किए अभी और पीसफुल प्रोटेस्ट हुआ ना, तो इससे एक बात तो बिल्कुल जाहिर साफ हो गई कि मुसलमान कोई झगड़ा नहीं करते। राहुल जी से भी ज़्यादा बड़ी ज़रूरत अब आन पड़ी है, जब चाइना और पाकिस्तान के साथ मिलकर देश की आर्मी को खोखला बनाने की इतनी बड़ी साजिश हो गई है। कौन से प्रदेश में कांग्रेस ने प्रदर्शन कराया? दस दस लाख के प्रदर्शन होने चाहिए हर एक स्टेट में। जहांगीरपुरी मामले में तो मुझे इतनी बात की, इतनी सारी तंजीमें वहाँ गई, इतने बड़े बड़े लोग वहाँ गए, लेकिन किसी एक तंजीम ने या एक भी इंसान ने ये उनको सलाह नहीं दी कि आप भी एक अपनी कंप्लेंट सीबीआई के लिए बोला। तो ये सब जो माइनॉरिटी कमीशन है दिल्ली की, वो भी एक केस पैरेट है। वो आप आम आदमी पार्टी की जब पॉलिटिकल लीडरशिप ने बोल रखा होगा ना कि तुम कुछ नहीं करोगे, तो वो कुछ नहीं कर पाएंगे। माइनॉरिटी कमीशन तो बहुत ज़बरदस्त ऑर्डर पास करा के अगर माइनॉरिटी कमीशन एक्टिव हो जाए तो एक भी एससी जो मुस्लिम कम्युनिटी का व्यक्ति है या क्रिश्चियन कम्युनिटी का व्यक्ति है या सिख व्यक्ति है या बौद्ध व्यक्ति है दिल्ली में, किसी को इतनी सी भी परेशानी नहीं हो सकती अगर माइनॉरिटी कमीशन एक्टिव हो जाए।
आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ekshaamtv और मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी। जिस तरीके के माहौल इस वक्त देश में चल रहे हैं, अग्निपथ का मामला इस वक्त जो है ज़्यादा गरमाया हुआ है। इसी मुद्दे पर बात करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट Mehmood Pracha साहब मेरे साथ मौजूद हैं। महमूद साहब, अभी जिस तरीके से नुपुर शर्मा का मामला हुआ, उसके बाद फिर ये जुमे की नमाज का मामला और अब ये जो है अग्निपथ का मामला, किस तरह देख रहे हैं इसको पूरे?
एक तो अग्निपथ के जो मेरे ख्याल से सबसे बड़े प्रदर्शन हुए हैं वो फ्राइडे के दिन हुए हैं, ज़बरदस्त तरीके से पूरे देश में फ्राइडे के दिन ही हुए हैं। तो ये Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday बोलना सब एक साजिश का हिस्सा है जो मनुवादी ताकतें, जो आरएसएस और बीजेपी की ताकतें हैं, अपनी क्रिमिनल मीडिया के साथ बोल के किसी एक चीज़ को बुनियादी बात नहीं करेंगे कि हमारे 38 जो स्पोक्स पर्सन हैं उन्होंने साजिश के तहत तहत पाकिस्तान और चाइना को फ़ायदा पहुंचाने के लिए देश के संबंध जो हैं मुस्लिम राष्ट्रों से ख़राब कराने के लिए इस तरह की स्टेटमेंट्स दी हैं। इस मुद्दे पे बात नहीं करना चाहेंगे क्योंकि इस मुद्दे पे उनकी चोरी पकड़ी जाती है, उनकी बेईमानी पकड़ी जाती है, उनके घिनौने काम पकड़े जाते हैं जो कि देश के खिलाफ वो कर रहे हैं। इस मुद्दे पे बात नहीं करेंगे, वो बात करेंगे फ्राइडे नमाज पे।
ए, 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 एक मिनट, ए, एक मिनट महमूद साहब, आपकी बात बीच में रोक करके सवाल यही है, अभी कानपुर में जिस तरीके से पथराव हुआ, दंगाई बताया गया, जो लोग प्रदर्शन कर रहे थे नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी को लेकर के, उनके घरों पर बुलडोजर चलाया गया। अब सवाल लोगों का ये है जो सोशल मीडिया पर चल रहा है, क्या अब इन जो उपद्रवी हैं, जो अब दंगाई हैं, जिन्होंने करीब 200 करोड़ रुपए का देश की संपत्ति का नुकसान किया है, क्या इन पर भी कोई कार्रवाई होगी? क्या बुलडोजर चलेगा?
देखिए, इस मनुवादी ताकतों की, ये क्रिमिनल मीडिया की साजिश में नहीं आना चाहिए, बिल्कुल नहीं आना चाहिए। जो नौजवान प्रदर्शन कर रहे हैं वो हिंसा क्यों करेंगे? उनको तो नौकरियां चाहिए। ये जो हिंसा हो रही है ये भी जो आरएसएस और बीजेपी के दलाल है ना, वो करवा रहे हैं ताकि इनका मुहिम जो है उसको फेल किया जा सके। और देखिए कितनी होशियारी से एक ऐसा एंगल लाया है इसमें कि मुस्लिम कम्युनिटी और इनको लड़ाया जा सके। भाई प्रदर्शन वो कर रहे हैं, हिंसा तो जब यहाँ भी हुई वो भी आरएसएस के लोगों ने कराई, इनके बीजेपी के लोगों ने कराई, और अब ये पीसफुल प्रोटेस्ट जो हो रहे हैं <clears throat> पूरे देश भर में वो भी हिंसा आरएसएस और बीजेपी के मनुवादी लोग ही करा रहे हैं। इस बात को अच्छे से समझना चाहिए कि यही पॉलिसी है, क्योंकि इन नौजवानों की इस बात का तो कोई जवाब नहीं है कि देश की सुरक्षा से कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो तुम, अडानी और अंबानी के हाथ में ठेकेदारी प्रथा पे फौज भी बना रहे हो, दे दोगे कल अडानी अंबानी को, जैसे रेलवे देना चाह रहे हो, जैसे आपने ऑलरेडी एयरलाइन, इंडियन एयरलाइन दे दी, तो यही काम आप फौज के साथ करने चाह रहे हो, यही काम आप किसानों के साथ करना चाह रहे थे। यही झूठे इल्ज़ाम, इस साजिश से बचना चाहिए सभी मुस्लिम कम्युनिटी के लोगों से। ये सवाल बिल्कुल बेजा है कि उनके खिलाफ क्यों कुछ नहीं हो रहा। वो करेंगे झूठे मुकदमे उनके खिलाफ भी। हिंसा सभी आरएसएस और बीजेपी के कार्डर्स करते हैं हर जगह। पीसफुल प्रोटेस्ट करके ये बच्चे जीत चुके हैं अपनी लड़ाई। हंड्रेड परसेंट ये जो स्कीम है, जो टेम्प्रेरी स्कीम, जो ये चार महीने की जो अग्निपथ फिल्मों फिल्मों की जो नाम ले लेके, यही तो प्रधानमंत्री और आरएसएस बीजेपी का हुआ है।
चार साल की।
मतलब नारे ऐसे बढ़िया बढ़िया सोच के देंगे, करोड़ों रुपए इस नारे सोचने पे लगाते हैं, उतने करोड़ों रुपए दो जो इन्होंने टीम्स अपनी जो पीआर टीम्स एंगेज कर रखी हैं, ये नारे और इसी इसी पे बेवकूफ़ बनाने के लिए लोगों को एक काम करते हैं। उतने पैसे अगर जनता की भलाई के लिए खर्च करते हैं तो जनता कितनी आगे पहुंच जाए। अभी ये बता रहे हैं कि फौज के पास पैसे नहीं है देने के लिए, बीस लाख करोड़ से ज़्यादा इनके मित्र खा चुके हैं बैंकों के। देश में पैसे की कमी नहीं है, ये चोरियां नहीं रोक रहे, इनके सारे गुजराती मनुवादी मानसिकता के बिजनेसमैन सारा देश लूट रहे हैं। देश क्या, सब कुछ लूट लिया देश का हमारे। वो कौन है? वो इनके मित्र हैं और इन्हीं के कहने से सारे काम कर रहे हैं, इन्हीं की पार्टनरशिप में सारे काम कर रहे हैं। तो पैसा तो वहाँ है ना, देश के पास तो आज भी बहुत पैसा, पैसे की कमी कहाँ है? इन सबको बल्कि फौज में भर्तियां और बढ़ानी चाहिए। आज चाइना और पाकिस्तान ने अपनी फौजें कितनी बड़ी बड़ी कर ली हैं, रेगुलर फौज बढ़ानी चाहिए ना। नौजवानों को सिर्फ जितने नौजवानों की अभी फौज में ज़रूरत है उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरत है, वो तो बढ़ा नहीं रहे। अब ये ये जो चार साल वाले सिपाही होंगे, ये जोश और जज्बे में जाके लड़ तो लेंगे, लेकिन इनको एक्सपीरियंस की कमी होगी वहाँ पे। समझ रहे हो आप इस बात को? तो जंग में एक्सपीरियंस भी उतनी ज़रूरी होती है जितना जोश और जज्बा।
अब जो बॉन्डिंग बनती है फौजियों में आपस में 10-10, 15-15 साल बाद जाके कि एक ग्रुप्स बनते हैं कि चार लोगों का ये ग्रुप है इस प्लाटून में जो आपस में एक दूसरे के मित्र हैं, जब दुश्मन की सेनाएं आती हैं। और ऐसे इसके सैकड़ों एग्जाम्पल हैं, अगर आपने वॉर की जो, जो नैरेटिव सुने होंगे तो, कि चार लोगों का ग्रुप था, उन्होंने जाके पूरे पचास जो फौजी थे उनको, उनको रोक लिया या उनको, अ, वापस धकेल दिया देश की सीमा से। तो वो ग्रुप की अंडरस्टैंडिंग तोड़ना चाहते हैं। अब ये चार साल में डेढ़ दो साल तो इनके छुट्टियों में और ट्रेनिंग में ही निकल जाएंगे, दो साल में वो बॉन्डिंग बनेगी नहीं। तो चाइना और पाकिस्तान की जो फौजें हैं वो जो भारत की सेना से डरती हैं, उनको हौसला देने के लिए कि अब ये लोग इनएक्सपीरियंस लोग आके लड़ेंगे, उनको हिम्मत देने के लिए ताकि वो हमारे देश पे हमला करने के लिए हिम्मत जुटा सकें, ये, ये है सबसे बड़ी बुनियादी बात। और ये देश का नौजवान समझ चुका है, इसीलिए इतने सारे प्रोटेस्ट सारे देश में हो रहे हैं। लेकिन हमारी बात ये जो नौजवान हैं वो ध्यान से सुन लें कि आइडेंटिफाई करके रखें कि हिंसा कौन लोग कर रहे हैं। आप लोग ये लड़ाई जीत चुके हैं, ये हिंसा रोकिए, लेकिन हिंसा करने वालों को पहचानिए और उनको आइडेंटिफाई करके अलग कीजिए।
किस तरीके से पहचाने, क्योंकि जब भीड़ में लोग आ जाते हैं तो पहचानना मुश्किल होता है। किस तरीके से पहचाने? अगर पहचानने की बात होती तो कानपुर में जो कार्रवाइयाँ हुई हैं उनको नहीं रोका जा सकता था? कैसे पहचाने?
देखिए, ये नौजवान तो अभी नहीं पहचान पाएंगे क्योंकि ये अनऑर्गेनाइज तरीके से हो रहा है, लेकिन जो S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ की जगह जो प्रदर्शन हो रहे हैं, जैसे जो रिलीजियस प्लेसेस के बाहर भी प्रदर्शन हो रहे हैं, मस्जिदों के बाहर प्रदर्शन हो रहे हैं, तो मेरी गुजारिश उनके लिए ये है कि सौ दो सौ लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए जो प्रोटेस्ट करेंगे। पुलिस में उनकी लिस्ट दी जाए कि ये लोग प्रोटेस्ट करेंगे और पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे। और मौलाना तौकीर रज़ा ने तो हज़ारों लोग इकट्ठे किए अभी और पीसफुल प्रोटेस्ट हुआ ना, तो इससे एक बात तो बिल्कुल जाहिर साफ हो गई कि मुसलमान कोई झगड़ा नहीं करते, हो गई ना क्लियर बात है। तो झगड़ा ये, लेकिन तौकीर रज़ा साहब को क्रेडिट जाता है इस बात का कि उन्होंने जो शरारती तत्व आरएसएस और बीजेपी के और जो भ्रष्ट पुलिस अधिकारी अपने मुखबिर भेज के झगड़ा कराते हैं उसको भी वो रोकने में कामयाब रहे, ये उनको क्रेडिट जाता है। तो इसी तरीके से हर जगह प्रोटेस्ट ऐसे ही होने चाहिए। आप लोग जो प्रोटेस्टर्स हैं वो तो कभी हिंसा कर ही नहीं सकते, हम ये बात सब जानते हैं। आपकी जिम्मेदारी ये होती है कि इस चीज़ के लिए टीमें बनाएं कि कोई भी इंसान जो भारत का मुखबिर होगा या जो आरएसएस का एजेंट होगा, इसमें किसी भी तरीके से हिंसा करा ही ना पाए। आपको याद होगा किसान आंदोलन में भी आरएसएस के लोग भेजे जाते थे ना कि हिंसा कराओ, अंदर से दिखाओ कि तुम किसान हो और तुम हिंसा करो, वो पकड़े भी गए, किसानों ने कई बार पकड़ा। इसी तरीके से शाहीन बाग के प्रदर्शन में और जो सी एन आर सी के प्रदर्शन हुए थे, उन्होंने भी कितनी कोशिश की, यहाँ तक कि उनके कार्डर्स को जाके गोली भी चलानी पड़ी शाहीन बाग में और जामिया यूनिवर्सिटी के बाहर जो प्रोटेस्ट हो रहे थे। फिर भी जो मुस्लिम जो महिलाएं थीं और जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने गोली भी चल चल गई उनके ऊपर, तब भी पीसफुल रहे। तो जो भी S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ के लोग महिलाएं प्रदर्शन करेंगी वो पीसफुल होता ही है, होगा ही, क्योंकि हमारे लोग जानते हैं पीसफुल प्रोटेस्ट हमारी सबसे बड़ी ताकत है। जो हिंसा करते हैं वो तो आरएसएस के एजेंट होंगे या एट बेस्ट कभी-कभी कुछ जो लोग बहकावे में आ जाते हैं वो कर सकते हैं।
महमूद साहब, आप लगातार जो है पीसफुल प्रोटेस्ट के करने की बात करते हैं, लेकिन अब सवाल जो है आपके ऊपर उठ रहा है कि Mehmood Pracha जो प्रोटेस्ट के लिए बोलते हैं वो कब करेंगे? इस तरीके के सवाल आज दिन भर जो है चलते चले जा रहे हैं सोशल मीडिया पर, इस पर क्या कहेंगे?
मैं तो कभी भी तैयार हूँ, मैं कब मना कर रहा हूँ, मैं कभी भी तैयार हूँ और मैं कोई ऐसा व्यक्ति नहीं हूँ जो बोलता हूँ वो करता नहीं, ऐसा इंसान मैं नहीं हूँ। मैं किन्हीं मुकदमों से नहीं डरता। मुझ पे डकैती का भी मुकदमा लगा हुआ है। करबला में जब अहमद पटेल साहब कांग्रेस के और बीजेपी के लोग करबला यहाँ जोरबाग जो है उस पे मेरे ऊपर खुद डकैती का मुकदमा भी लगवाया गया था झूठा, तो मैं उससे पीछे तो नहीं हटा। अभी मेरे ऑफिस पे रेड ही हुई तब मैं पीछे तो नहीं हट गया। मैंने कोई जो नॉर्थ ईस्ट के जो हमले किए थे आरएसएस और बीजेपी के कार्डर्स ने और पुलिस के भ्रष्ट अधिकारियों ने मिलकर, इसीलिए किया था ना कि मैं उनकी हिफाजत करने के या उनको लीगल मदद करने से पीछे हट जाऊं। मैं तो पीछे नहीं हटा, मैं प्रदर्शन करने के लिए भी तैयार हूँ और हर एक उस इंसान के लिए मैं तैयार बैठा हूँ जो कि बेगुनाह है, जो कि इंसाफ की लड़ाई लड़ रहा है और ख़ास तौर पे कमज़ोर तबकों से आता है, S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ से आता है। अगर लोगों को ऐसा लगता है कि मेरी कॉल पे लोग प्रदर्शन करने आएंगे तो मैं कॉल देने के लिए तैयार हूँ। आप ही लोग तय कर दें कब प्रदर्शन करना है, कहाँ करना है, मैं उसमें शामिल होऊंगा। किसी भी प्रदर्शन में लोग मुझे बुलाना चाहें, पीसफुल प्रदर्शन होना चाहिए, ये इंश्योर करें, मैं हर प्रदर्शन में आऊँगा। आप कहीं भी पूरे इंडिया में किसी जगह भी प्रदर्शन ऑर्गेनाइज करें, लेकिन मेरे ऑफिस से टाइम ले लें, मैं उस प्रदर्शन में शामिल होने हंड्रेड परसेंट आऊँगा।
एक सियासी सवाल एक सियासी पार्टी का, जिस तरीके से अब कांग्रेस सड़कों पर है, लगातार कई रोज़ तक उन्होंने प्रदर्शन किया अपनी पार्टी के लिए, क्या जाग रही है कांग्रेस या सिर्फ अभी भी अपने सियासी मफाद के लिए वो सड़कों पर है?
देखिए, कांग्रेस की जो टॉप लीडरशिप है उसमें चारों तरफ आरएसएस के लोगों का घेराबंदी है। कांग्रेस जो देश की इतनी बड़ी पार्टी है, उसके जो एक्स प्रेसिडेंट हैं, जो उनके सबसे बड़े नेता हैं, उनके, उनके ऊपर जब ये झूठी कार्रवाई की जा रही है, सरासर झूठी बेबुनियाद कार्रवाई हो रही है, तो प्रदर्शन का मयार ये होना चाहिए जो है। शर्म आती है मुझे, मैं भी इसी कांग्रेस में बहुत दिन रहा हूँ, मतलब ये ताकत रह गई है कांग्रेस पार्टी के, ये मतलब बेकार किस्म के हल्के प्रदर्शन किए जाएं। मुझे तो बहुत मतलब ये है कि जो टॉप लीडरशिप के चारों तरफ लोग हैं। कांग्रेस के कार्यकर्ता कभी इतने मुर्दार नहीं हो सकते कि ऐसे प्रदर्शन करेंगे, और वो भी अपने टॉप लीडर को बचाने के लिए। मुझे तो बहुत शर्म आ रही है, हैरानगी भी हो रही है, और हैरानगी इसलिए कम हो रही है क्योंकि मुझे पता है कि चारों तरफ से जो टॉप लीडरशिप है उसको आरएसएस के डायरेक्ट कनेक्शन वाले लोगों ने घेर रखा है। इसीलिए प्रदर्शन के मेयार इतने कम, हल्के और मेरे ख्याल से बिल्कुल ही, बिल्कुल ही जिसका कोई मतलब कोई संज्ञान ही नहीं ले पाया कोई ऐसे प्रदर्शन। बहुत ही मुझे अफसोस है इस बात का। खैर, लेकिन कांग्रेस को चाहिए कि राहुल जी से भी ज़्यादा बड़ी ज़रूरत अब आन पड़ी है। जब चाइना और पाकिस्तान के साथ मिलकर देश की आर्मी को खोखला बनाने की इतनी बड़ी साजिश हो गई है, कौन से प्रदेश में कांग्रेस ने प्रदर्शन कराया? दस-दस लाख के प्रदर्शन होने चाहिए हर एक स्टेट में। इस, इस, इस जो ये अग्निपथ की जो वो हो रही है, किस, किस स्टेट में हुए हैं? ये इतनी बड़ी साजिश देश की सेना के साथ हो रही है, देश के डिफेंस के साथ हो रही है, तो कांग्रेस पार्टी मेरे ख्याल से तो बिल्कुल भी प्रदर्शन करने में एकदम नाकामयाब, अक्षम और बिल्कुल नाकाम हो गई है। कोई प्रदर्शन करने का जोश जज्बा बचा ही नहीं है उसमें। मुझे बहुत हैरानी है इस बात।
अगर आप प्र-, प्रोटेस्ट की कॉल देते हैं, प्रदर्शन की कॉल देते हैं, तो क्या उम्मीद लगा रहे हैं किसी सियासी पार्टी से कि सियासी लोग आपके साथ आएंगे?
नहीं, मैं तो अभी मैंने बोला ना, मुझे इस चीज़ का कोई, अब मैं पिछले सात आठ साल से तो ये वकालत में ही एकदम लगा हुआ हूँ। हमने एक तंजीम भी बनाई है, मिशन सेव कॉन्स्टिट्यूशन। हम, मुझे उसको भी बढ़ाने का और ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बनाने का टाइम नहीं मिलता क्योंकि मुकदमों का दबाव इतना ज़्यादा है, लोगों के साथ जुल्म इतने ज़्यादा हो रहे हैं। आज भी अभी हम सतपाल तंवर जिनको अरेस्ट कर लिया गया था और उसके बाद पुलिस ने उन्हें ज़बरदस्त टॉर्चर किया और वो एकदम हॉस्पिटल में भर्ती हैं, ज़िंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहे हैं। तो उनके ऊपर भी वही धाराएं हैं जो नूपुर शर्मा और जो दूसरे इनके जो बीजेपी के और आरएसएस के कार्यकर्ता और जो बजरंग दल के कार्यकर्ता हैं, उनको तो अरेस्ट नहीं करती पुलिस, इनको अरेस्ट कर लिया और इनको मतलब इतनी पिटाई हुई है उनकी कि ऑलमोस्ट उनकी जान खतरे में पड़ी हुई है। तो आज भी मैं संडे के दिन भी उनकी ज़मानत करा के आ रहा हूँ। अभी पटियाला हाउस कोर्ट ने उनकी ज़मानत के ऑर्डर्स किए। तो मेरा हाल तो ऐसा है कि मुझे ना सोने का टाइम है, ना खाने का टाइम है, ना किसी भी, किसी भी जगह जाने का टाइम है। लेकिन फिर भी मुझे पीसफुल प्रोटेस्ट में बोल रहा हूँ, अस्सी परसेंट सोल्यूशन हमारे देश का संविधान बचाने के लिए, देश बचाने के लिए अस्सी परसेंट पीसफुल प्रोटेस्ट है। मुझे कोई भी व्यक्ति पीसफुल प्रोटेस्ट के लिए बुलाएगा मैं आऊँगा, क्योंकि मैं इसका कर रहा हूँ। लेकिन मुझे खुद इसका एक्सपीरियंस नहीं है, मैं आगे कोशिश करूँगा, अभी देखता हूँ कितने लोग आते हैं।
अ, जब कोई मामला होता है तो लोग आपको बड़ी उम्मीद की नज़रों से देखते हैं और आप वहाँ खड़े नज़र भी आते हैं। अभी जिस तरीके से कानपुर में मामला हुआ, आफरीन का जो है मकान तोड़ दिया गया, उधर की तरफ से कोई मिलने आया आपसे या उसमें आप कुछ कार्रवाई कर रहे हैं अपनी तरफ से?
देखिए, मैं एक बात और अपने जो आपके सामीन हैं उनको क्लियर कर दूं कि वकीलों की कानूनी एक मजबूरी होती है कि मैं आगे बढ़कर या ख़ुद से किसी को ये नहीं कह सकता कि आप मुझे एंगेज करो, ये एक हमारी कानूनी मजबूरी है। लेकिन अगर कोई हमारे पास अप्रोच करता है तो उसके बाद आप मेरा रवैया क्वेश्चन कर सकते हैं या उस पर सवाल जवाब कर सकते हैं। ये नहीं कह सकते कि वहाँ ये हो गया तो आपने क्या किया। हमारी ये कानूनी और हमारी प्रोफेशनल मजबूरी होती है, ये कानूनी बंदिश है हम पे। एक बार कोई हमारे को अप्रोच कर ले, आ जाए, हमारा वकालतनामा साइन कर दे, फिर हम उसकी कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं। कानपुर के लोगों ने हमारे ऑफिस को कांटेक्ट किया है, जैसे जहांगीरपुरी के लोगों ने कांटेक्ट किया है, तो वहाँ आपको अभी बहुत जल्दी रिजल्ट इंशाल्लाह मिलने शुरू हो जाएंगे। कानपुर के लोगों ने कांटेक्ट किया है, तो अगर वो हमें अपना वकील एंगेज करते हैं तो वो हर पुलिस अधिकारी समझ ले, क्योंकि उसने, और वो हर कॉरपोरेशन का अधिकारी जिन्होंने अपने राजनीतिक आकाओं के कहने में आके ये गैरकानूनी कार्रवाई की है, जो मेरी नज़र में और एकदम कानून की किताबों में क्राइम या अपराध है, तो हम उसके खिलाफ ज़रूर मजबूत से मजबूत कानूनी कार्रवाई करेंगे और आप सब लोग देखेंगे, दुनिया देखेगी।
देखिए, ये बहुत अहम और बहुत ज़रूरी बात Mehmood PrachaAdvocate साहब ने बताई है। जो लोग सवाल करते हैं कि अगर वकील साहब इस तरीके की बात करते हैं और लड़ने की बातें करते हैं वकालत की, तो वो खुद से क्यों नहीं लड़ते? देखिए, जब तक आप आएंगे नहीं और अपना वकालतनामा जो होता है, क्योंकि कानूनी प्रक्रिया होती है तो उसका एक रूट तैयार होता है, तो आप आएँ यहाँ पर अपनी परेशानी लेकर के, अगर आप आते हैं और वकालतनामा आपका साइन होता है तो यकीनन ही Mehmood PrachaAdvocate साहब उसको उठाएंगे उस मामले को। जहांगीरपुरी का जिक्र किया आपने, जहांगीरपुरी मामले में क्या कंप्लेंटें मिली हैं आपको?
जहांगीरपुरी मामले में तो मुझे इतनी बात की, इतनी सारी तंजीमें वहाँ गईं, इतने बड़े-बड़े लोग वहाँ गए, लेकिन किसी एक तंजीम ने या एक भी इंसान ने ये उनको सलाह नहीं दी कि आप भी एक अपनी कंप्लेंट करो। जब वो हमारे पास आए हमारे ऑफिस में, देखिए वही मेरी मजबूरी है, मैं जाके क्लाइंट मांग नहीं सकता, ये नहीं कह सकता कि आप मुझे वकील कर लो। वो लोग आए कहीं से सुन सुना के कि हमारे यहाँ उनको इंसाफ मिलने की उम्मीद है, तो वो आए। तो सबसे पहले मैंने क्या काम किया कि भाई आपने कोई कंप्लेंट किया आज तक, आपके साथ इतना जुल्म ज़्यादती हो गई? तो उन्होंने कहा हमने तो की नहीं कोई कंप्लेंट, हमारी तरफ से कंप्लेंट ही नहीं हुई। तो सबसे पहले मैंने उनसे पूछा और उनसे एक एफ आई आर दर्ज कराई कि ये आतंकवाद का हमला था उनके ऊपर, ये देश की सुरक्षा के ऊपर हमला था, ये देश की आर्थिक व्यवस्था बिगाड़ने के लिए ये बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने हमला किया हम पे। तो वो हमने, अ, एफ आई आर उनसे पहली बार कराई। उसके बाद बहुत सारे लोगों को जिनको झूठे मुकदमों में बंद करने के लिए, आ, पुलिस दबिश डाल रही थी, रोज़ उनके घरों पे जाके लेडीज़ वगैरह को तंग किया जा रहा था, तो हमने उनकी सबकी एंटीसिपेटरी बेल लगाई है। अभी देखेंगे आप, हम जो लोग अरेस्ट भी हुए हैं उनमें से जो जो हमारे पास आएगा उसकी बेल भी कराएंगे, और जिन लोगों ने वो घर तोड़ने की काम कार्रवाई की है, नॉर्थ एमसीडी के जो भी ऑफिसर इन्वॉल्व थे, पुलिस के जो भी ऑफिसर इन्वॉल्व थे, वो गैरकानूनी तरीके से की, तो उसमें भी आप देखेंगे हम उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कराएंगे और कानूनी कार्रवाई कराएंगे।
जिस तरीके से, अ, अगर मैं ये सवाल करूं आपसे महमूद साहब, अ, दिल्ली अक़लियती कमीशन है, Delhi Minority Commission, एक जुडिशरी पावर वो अपने आप में रखता है, वो क्या इसमें कार्रवाई कर सकता था या कर सकता है?
तो, तो सारी कार्रवाई कर सकता है वो तो खुद, जो मैं बोल रहा हूँ, जो काम हम कोर्ट से कराएंगे वो खुद ही डायरेक्शन दे सकते हैं, वो खुद ही रिकमेंडेशन दे सकते हैं। अब लेकिन वो नहीं देंगे ना, क्योंकि जिस तरीके से ये भ्रष्ट पुलिस अधिकारी सब कुछ जानते समझते आईपीएस ऑफिसर तक जो कानून को अच्छी तरीके से समझते हैं या नीचे के ऑफिसर जो कानून आईपीएस ऑफिसर से भी ज़्यादा अच्छे से समझते हैं, वो जाके एमसीडी के अधिकारी वो ये काम करेंगे ही नहीं कभी। उनके ऊपर राजनीतिक दबाव होता है। उसी तरीके से इन कमीशंस पर राजनीतिक दबाव है, जब तक के पॉलिटिकल लीडरशिप रोकना बंद नहीं करेगी इन संस्थानों को, तो उनको तो एक मेरे ख्याल से एक क्या कहते हैं केज्ड पैरेट जो सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई के लिए बोला, तो ये सब जो माइनॉरिटी कमीशन है दिल्ली की वो भी एक केज्ड पैरेट है। वो आप आम आदमी पार्टी की जब पॉलिटिकल लीडरशिप ने बोल रखा होगा ना कि तुम कुछ नहीं करोगे तो वो कुछ नहीं कर पाएंगे। अगर यही आम आदमी पार्टी की सरकार ये बोले कि आप इस पर काम करो मजबूती से, और जिन्होंने बनाया है उन्हें, तो फिर देखिए माइनॉरिटी कमीशन तो बहुत ज़बरदस्त ऑर्डर पास करा के अगर माइनॉरिटी कमीशन एक्टिव हो जाए तो एक भी एससी जो मुस्लिम कम्युनिटी का व्यक्ति है या क्रिश्चियन कम्युनिटी का व्यक्ति है या सिख व्यक्ति है या बौद्ध व्यक्ति है दिल्ली में, किसी को इतनी सी भी परेशानी नहीं हो सकती अगर माइनॉरिटी कमीशन एक्टिव हो जाए। कोई भी माइनॉरिटी कमीशन या कोई भी एससी कमीशन, कोई भी एसटी कमीशन, देश की या प्रदेश की, दिल्ली की, दिल्ली ये सब तो मैं अच्छे से जानता हूँ, आज तक एक्टिव हुई नहीं है, कोई भी नहीं हुई। सबके बारे में बता सकता हूँ, किसी के बारे में आपको पूछना है तो पूछ लें।
दूसरा सवाल यही कि अभी दिल्ली सरकार का जिक्र किया आपने, दिल्ली सरकार के अंडर में जो है माइनॉरिटी कमीशन आता भी है। अभी हमने एक इंटरव्यू किया तो एडवाइज़र मेंबर हैं DelhiMinorityCommission के ही, उन्होंने बात करते हुए मैं बताया कि वहाँ जो रिपोर्ट थी डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम साहब ने, जो पहले चेयरमैन थे दंगों के टाइम पे, उन्होंने फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट तैयार की थी, वो कमीशन से गायब है।
तो एफआईआर दर्ज कराई, कॉपी तो उसकी, कॉपी तो उसकी नेट पे भी मिल जाएगी।
क्या करना चाहिए इसमें?
एफआईआर दर्ज करानी चाहिए ना, गायब कैसे है, किसने गायब की? लेकिन उनके ऊपर दबाव होगा कि ये गायब करो। अगर ईमानदार होते वो, अगर तो सबसे पहला तो यही काम करना चाहिए ना, एफआईआर करानी चाहिए कि यहाँ से गायब कैसे हो गई। तो इसी से मैं आपको बता रहा हूँ ना, वो तो जब तक के पॉलिटिकल लीडरशिप उनसे जो करवाना चाह रही है वही कर रहे हैं। वो इन सब चीज़ों में आरएसएस का और मनुवादी ताकतों का साथ देना चाह रहे हैं, क्योंकि वो तो खुद ही मनुवादी हैं। चीफ मिनिस्टर साहब कौन है वो तो खुद ही बताते हैं ना, मैं वो बनिया हूँ, वो तो खुद ही बनी मनुवादी मानसिकता के हैं, तो वो तो खुद ही बताते हैं। तो और उनकी वो नज़र भी आती है एस सी एस टी सब प्लान की हमने एक पिटीशन डाल रखी है, उसमें साफ जाहिर है ये बात कि उन्होंने एस सी एस और शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब का हक हकमारी की, उनके पैसे चुराए और वो पैसे चुरा के वो ये जो स्कीम्स बताते हैं मैंने ये ये की हैं, वो तो सब S C S T schedule caste community का सब प्लान का पैसा है ना, जो उन्होंने वहाँ से मिसअप्रोप्रिएट करके इधर लगा दिया।
एक काम और भी तो कर दिया है, जो फीस रिम्बर्समेंट होती है, फीस वापसी दी जाती है दिल्ली सरकार की तरफ से, जो पोर्टल है जहां पर जाकर के ऑनलाइन फॉर्म भरे जाते हैं, वो ओबीसी का अलग कर दिया गया और माइनॉरिटी का अलग कर दिया गया है, ये भी हमें कल ही पता चला।
देखिए, वो मनुवादी मानसिकता के व्यक्ति मुझे तो साफ तौर पे लगते हैं, तो वो तो S C, S T, O B C और सारी माइनॉरिटीज़ के खिलाफ होंगे। बेवकूफ़ बनाने के लिए बहुत सारी बातें बोलेंगे कि मुझे बड़ा आपसे प्रेम है और मैं बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मानता हूँ, मैं भगत सिंह को मानता हूँ। तो लेकिन ये फ़ोटो इसलिए लगाए हैं कि ये दुनिया को बेवकूफ़ बना सके। इन इतने बड़े नामों के पीछे छुप कर अपने बेईमानी भरे करप्ट धंधे कर सकें, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए लगाई हैं। तो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, ओबीसी और माइनॉरिटीज़ के लोगों को अपनी तंजीमें बनानी पड़ेंगी, अपने पॉलिटिकल ग्रुप्स बनाने पड़ेंगे। ये मनुवादी मानसिकता के लोग तो उनकी हकमारी या हक तलफी ही करेंगे।
अभी नूपुर शर्मा गिरफ्तार नहीं हुई हैं, क्या लग रहा है आपको कि कोई गिरफ्तारी होगी?
नहीं, सरकार तो नहीं करेगी, बिल्कुल नहीं करेगी, और इसमें पुलिस भी नहीं करेगी, क्योंकि नूपुर शर्मा साहिबा ने पहली बात तो ये है कि खुद अपनी तरफ से तो ये बात कही नहीं होगी, और उन्होंने अपनी एक वीडियो जारी करके, और मैंने प्रेस में भी वो बात पढ़ी है, उन्होंने साफ तौर पे बताया भी है कि प्रधानमंत्री का ऑफिस मेरे पीछे खड़ा है, होम मिनिस्टर का ऑफिस मेरे पीछे खड़ा है, और बीजेपी प्रेसिडेंट का मुझे पूरा वरदहस्त प्राप्त है, मतलब वो मेरे साथ खड़े हैं। और इन तीनों लोगों ने, तीनों ऑफिसेज ने, एक ने भी इस बात का खंडन नहीं किया कि नूपुर शर्मा ने ये बात गलत बयानी की है, ये झूठ बोला है, किसी ने नहीं किया ना आज तक। तो वो तो वो जो कर रही हैं, एक पार्टी की डिसिप्लिन सोल्जर हैं वो, उनको जो निर्देश मिलता है वो वो करने के लिए बाध्य हैं। जैसे मैंने अभी आपको बताया ना, माइनॉरिटी कमीशन के जो, जो अधिकारी हैं, चेयरमैन हैं, वो वही करेंगे जो उनसे अरविंद केजरीवाल जी करवाएंगे। तो नूपुर शर्मा और ये अड़तीस जो, जो वो हैं, ऑफिस जो स्पोक्स पर्सन है, उनकी बाकायदा एक डिसिप्लिन पार्टी में डायरेक्शंस दी जाती हैं कि आपको ये ये बोलना है, वो वही बोलते हैं जो उन्हें बोला। तो उनकी साजिश ये साफ नज़र आती है कि चाइना और पाकिस्तान को फ़ायदा पहुंचाने के लिए मुस्लिम जो कंट्रीज़ है करीब सत्तावन अट्ठावन, उनसे भारत के रिश्ते ख़राब करने की साजिश का वो हिस्सा है, जिसमें एक क्रिमिनल मीडिया जो है मेन स्ट्रीम वो भी शामिल है। वो उन्होंने अपना अंजाम दिया अपनी पार्टी हाईकमांड के कहने पे, और उसका नतीजा आप देख ही रहे हैं कि भारत की प्रोडक्ट्स का वहाँ बहिष्कार हो रहा है इतनी सारी कंट्रीज़ में, भारत के लोगों को वहाँ से, अ, अ, निकालने तक की बातें हो रही हैं। एक गुजारिश उनसे करना चाहता हूँ कि वो हमारे देश में S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ के जो लोग हैं, महिलाएं जो हैं, वो बहुत ही शरीफ, संभ्रांत और अच्छे लोग होते हैं। ये कुछ ही परसेंट लोग हैं हमारे देश में जो मनुवादी मानसिकता के हैं, जो इंसान को इंसान के बराबर नहीं मानते, जो सबका हक छीन कर अपने आप खा जाना चाहते हैं। तो उनका जो पहचान है, जैसे हमारे प्रधानमंत्री कपड़े देख के पहचान लेते हैं ना लोगों को, उनकी पहचान भी उनकी ज़्यादातर सर नेम से हो जाती है। तो उनकी जो सेकंड नेम होता है उनसे पता लग जाता है कि ये किस कम्युनिटी से आते हैं। तो पूरे देश को बुरी नज़र से ना देखें। हम सब भी अच्छे लोग हैं, यहाँ पे भारत में बहुत अच्छे लोग रहते हैं। सिर्फ जो ये मनुवादी मानसिकता के लोग हैं वही गड़बड़ करते हैं, वो यहाँ भी गड़बड़ करते हैं और कहीं भी जाएंगे दुनिया में वो गड़बड़ी करेंगे। तो उनको, उनके साथ आपके कुछ नाराज़गी होनी चाहिए, बाकी भारतीयों के साथ और भारत देश के साथ बिल्कुल नाराज़गी नहीं होनी चाहिए। हम अब अपने देश की जो ये गलत एलिमेंट्स हैं उनको कंट्रोल करेंगे और देश को अपने संविधान के हिसाब से, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जो संविधान है उसी के हिसाब से इंसाफ और बराबरी के जो बुनियादी हमारे, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बुनियादी सुतून यानी कि खंबे हैं, उसके हिसाब से ही देश चलाएंगे। आप लोग बेफिक्र।
आखिरी सवाल यही कि नौजवान सड़कों पर है, क्या अपील करना चाहेंगे आप उनसे?
मैं यही अपील करना चाहूँगा कि आप लोग लड़ाई जीत चुके हैं, दुनिया की कोई भी ताकत ये स्कीम अब आगे बढ़ा नहीं सकती। आप लोग इस बात का ख्याल रखें कि आपके प्रदर्शन और बड़े होने चाहिए, लेकिन वो पीसफुल होने चाहिए। जो लोग ये शरारत करते हैं, जो वायलेंस कर रहे हैं, उनको आइडेंटिफाई करके अपने से दूर कीजिए और पीसफुल प्रोटेस्ट आप और बड़े तरीके से कीजिए। पीसफुल प्रोटेस्ट आपके सिर्फ इसीलिए नहीं होने चाहिए कि इतनी भर्ती होनी चाहिए, बल्कि इससे डबल भर्ती की ज़रूरत है। देश की सेना को इससे डबल भर्ती चाहिए, लेकिन रेगुलर सेना को भर्ती चाहिए। तो आप प्रदर्शन करना आपने जब शुरू ही किया है तो उसमें अपनी डिमांड्स ठीक करें। एक तो फौज में फौजियों की तनख्वाह ज़्यादा होनी चाहिए, बहुत कम है। आप कंपेयर कर लीजिए दुनिया के किसी भी देश से, तो आपकी तनख्वाहें बढ़नी चाहिए जब ये एजिटेशन चल ही रहा है, तो इसको भी साथ में जोड़ें। और आपको वो सारी फैसिलिटीज़ जो दूसरी सेनाओं को, देश के अलावा दूसरी सेनाओं को मिलती हैं, वो भी आपको सारी फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए, क्योंकि आप देश की रक्षा के लिए सबसे पहली पंक्ति में खड़े होते हो। तो आपका जो देश के संसाधनों पे हक है वो हम सबसे ज़्यादा है, क्योंकि हम लोग पीछे हैं, आप लोग आगे जाते हो। तो इसीलिए आपकी जो टर्म्स कंडीशंस हैं, जो आपकी, जो आपको खाना मिलता है, जो आपको वर्दियाँ मिलती हैं, जो आपको फैसिलिटीज़, आर्म्स इक्विपमेंट मिलने चाहिए, वो ज़्यादा मिलने चाहिए। डिफेंस का बजट बढ़ना चाहिए, लेकिन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स रेगुलर होनी चाहिए। बिल्कुल भी एडहॉक बेसिस पे, ठेकेदारी प्रथा पे चार साल, तीन साल, दो साल की आर्मी में भर्ती नहीं होनी चाहिए। ये देश की सेना को कमज़ोर कर देगी ये बात। ये बात आरएसएस और बीजेपी के लोग अच्छे से जानते हैं, लेकिन जो मनुवादी मानसिकता के गुजराती बिजनेसमैन है ना, वो हमारे देश की पॉलिसी, डिफेंस पॉलिसी भी कॉम्प्रोमाइज़ करा रहे हैं, वो उसको ख़राब कर रहे हैं चाइना और पाकिस्तान से मिलकर।
बहुत बहुत शुक्रिया महमूद साहब बात करने के लिए। दिल्ली से ekshaamtv के लिए मैं अब्दुल वाजिद चिश्ती निज़ामी।